हलो एंड बिलकम अगेन दोस्तों आज मैं आप लोगों को हीपेटाइटिस बी इन्फेक्शन के बारे में जानकारी दूँगा हीपेटाइटिस बी क्या है ये कैसे फैलता है कौन से लोग हाई रिस्क पे हैं इसके क्या सुरुवाती लक्षन आते हैं और कितने पर्षन लोगों को लिवर कैंसर या लिवर की सिरोसिस या लिवर की हीपेटाइटिस होने के चांसिस रहते हैं इन सब विशों पे जानकारी आज के वीडियो के माध्यम समय दूँगा तो हिपेटाइटिस भी एक बहुत ही कामन इन्फिक्षन है जो डिने वायरिस है जो आपके लिवर के अंदर जाके वहाँ पे बैठ जाता है मल्टिप्लाई करता है और लंबे समय में 15-20-25 सालों में लिवर को थोड़ा-थोड़ा नुकसान करते करते लिवर के अंदर सिरोसिस करा देना मतलब पूरी फाइब्रोसिस हो जाया और कुछ पर्शंट क्रेसेस में लिवर के अंदर कैंसर करवा देता है पूरे वर्ड में 200 करोड लोग इससे ग्रसी थे हैं इंडिया में भी अलग लग रीजन में दो से लेके 7 परिषंट तक इसका प्रिविलेंस है मतलब इतने वर्षन लोगों को infection है तो अगरार अराउंड पांच करोल लोगों को इंडिया में भी है और इसमें से लगबाग एक लाग क्यास पास लोग हर साल इस विमारी के कारण मर जाते हैं होने होने हैं तो इक तो लोगों को पता नहीं है वह अपने लिवर का नुकसान तो करवाई रहे हैं खुद को infection होने के कारण सीरौसिस या लिवर की cancer होने के chances हैं अपनी family close relative friends इनको भी infection देते रहते हैं अब बात करते हैं कि infection ये कैसे होता है कैसे फैलता है तो सबसे पहली बात जाने हैं कि infection blood से फैलता है blood और blood product से और दूसरे body के fluid मतलब कि blood हो गया saliva हो गया tear हो गया urine हो गया seminal fluids है vaginal fluids है उनसे shit से फैलता है breast milk से फैलता है तो मोटे तोर पे stool के अलावा जितने भी तरह के body fluid होते हैं उन सबसे फैलता है और यह बहुत ही small quantity में जराशी quantity में infection फैलने की capability रहते ही hepatitis B के अंदर मतलब कि HIV से 50-100 गुना जादा इस में infectivity rate होता है इस करणड से infection लोगों में बहुत जल्दी फैल जाता है और दूसरी बात यह infection बाहर जिनों तक जिन्दा रहता है साथ दिन तक बाहर जिन्दा रहता है इसलिए dry table पे पड़ा हुआ है कपड़ों में पड़ा है सूख गया है नेकडाई से नहीं दिख रहा है आपको नेकडाई से ना तो खून दिख रहा है ना दूसरी सिक्रीशन देख रहे हैं सलाइवा टीर कुछ नहीं दिख रहा है पर infectivity rate होती है यह मतलब सबसे बड़ी प्रावलम है इस infection के साथ में अब बात करते हैं कि हीपैटायटिस भी कैसे फैलता है और कैसे नहीं फैलता तो सबसे जो कामन एक रूट है इंडिया में वह मदर से बीबी को है चाहे गरवाफस्ता के दौरान चाहे डिलेवरी के समय चाहे ब्रेस्ट मिल्क से तीनों रूट पासिडम है और इंडिया में बहुत बड़ा है अगर किसी बच्चे को इंफेक्शन मिलता है मदर से तो 90 परसेंट चांस है कि वो क्रोनी के रह जाएगा दूसरा ब्लड और ब्लड प्रोड़क्ट किसी को भी ब्लड चड़ रहा है रिगुलर बेसिस पे ट्रांस्विजन दिया जा रहा है जैसे थैलसीमिय के ब्लड प्रोड़क्ट एक बहुत बड़ा कारण है तो डालेसिस है इंट्रावेनस ड्रग यूजर है बहुत सारे लोग गृट के नसेली दवाई लेते हैं इंजेक्शन के द्वारा इस्किन पिरसिंग से होता है टैटूइंग है एक्क्यूपंचर अगर सेम निडिल से हो रह इन सारे । बढ़ा कारण है इंडिया में कि जो health care professional विरकर्स है वह सेम निडिल से बड़ों में वेक्षिनेशन देते हैं यह बहुत बढ़ा कारण इंडिया में था अभी तो disposable syringe की यूज होने से काफी कम हुआ है तो यह सारे अलग-अलग कारण हो गया infection कैसे आएगा दूसरे के सरीर में से आये दोस्तों बताते हैं ही hepatitis B का infection के लच्छन कैसे आते हैं क्या सुरुवाती लच्छन होते हैं कैसे इसको प्रता करा जाए तो यह जैसे hepatitis B का एक वाइरस हो गया है इसके अंदर DNA content होता है surface antigen अभी आप के या किसी भी ब्यक्ति को जिनको infect करने वाला होगा उसके blood के अंदर जाएगा और blood में से liver के अंदर जाके तो अगर यह किसी का liver है ऐसे लिवर में मान लेता हूँ अब यह जाके liver के अंदर जो हिप्रेटर साइड इंडिविजियल यूनिट्स होती है उसके अंदर जाके और अपने को वहां पर multiplication अपनी growth करवाने लगता है तो main problem क्या है blood से जाके liver के अंदर settle होगा और liver को damage करने से ही जादा तर जो लच्छन आते हैं वो आते हैं अब यह किसी भी रूट से जा सकता है जैसे कि मैंने अलग अलग काफी sufficient amount में हो जाएगा तब patient को जिसको infection हुआ है उसको लच्छन आएंगे तब यह समय कितना है infection के बाद symptoms आने का यह लगवाग on average 8 हपता होता है मतलब कि 2 महीना और वैसे बात करें के range की बात करें तो चार से वारा week मतलब एक महीने से तीन महीने के बीच में कभी लच्छन आएगा आप किसी को infection होता है तो उसमें कैसे सरीर के अंदर एक कैसे अपना immune system response करता है कैसे लच्छन आएगा उसके बारे में एक चार्ट आपको दिखाते हैं तो जैसा आप कि स्क्रीन पर देख पा रहे हो किसी को acute infection हुआ सपोर्च करो नेडिल प्रिक की वज़ा से अब देखें आप 60-65% लोगों को सब clinical infection होगा मतलब उनको कोई लच्छन ही नहीं cases में acute hepatitis होगा है इन ही patient में लच्छन आता है इन में से 99% लोग ठीक हो जाते हैं सिर्फ एक परसेंड लोगों में लीवर के अंदर एकदम feminine change हो जाता मतलब पूरे cells की necrosis होने कारण death हो जाती है और 5-10% लोग healthy carrier बन जाते हैं lifelong infection को देते रहते हैं अपने close relatives को contact वालों को और दोसरी लोगों को उनको भी कुछ लच्छन नहीं आते बस healthy carrier बन जाते हैं 4% लोगों में ये infection लंबा चलता है chronic infection के मतलब कि 6 महिने से ज्यादा का infection है उसको chronic hepatitis बोल जाता है उसमें infection में liver के अंदर सूजन होती रहेगी liver के cells enzymes हैं वो तूटते रहेंगे और जो chronic hepatitis है उसमें से 20-30% लोगों को cirrhosis मतलब liver के अंदर fibrous elements का बन जाना liver के जो काम होता है storage का काम होता है metabolism का काम होता है detoxification काम होता है ये सारे काम disturb होंगे और liver आखरी में खराब हो जाएगा और कुछ cirrhosis की cases में 10% cancer में hepatosillar carcinoma होने के chances रहते हैं और cirrhosis और hepatosillar carcinoma ही मरने का death होने का कारण होता है तो ये इस तरह से किसी को infection होता है तो इस तरह से पूरी एक hepatitis B का life चलती है मतलब कि acute infection हुआ तो जादा तर case में सब clinical हुआ अपने आप सरीर की immune system ने response किया और virus को नस कर दिया कुछ percent cases में chronic hepatitis होगी और कुछ percent cases में acute hepatitis होगी तो अभी मैं लक्षन बताता हूँ कि acute hepatitis के क्या लक्षन होता है तो लक्षन बिल्कुल अलग है acute infection के क्या लक्षन होते हैं पहले में उसके वारे मैं आपको जानकाई देता हूँ इवर के अंदर acute infection में फेज होती है different एक तो incubation phase है जिसमें किसी तरह कोई लक्षन नहीं आता फिर आती है pre-acteric phase मतलब पीलिया होने से पहले एक एक फेज होती है इसमें जो में लक्षन आता है वो जी मचलाना, उल्टी लगना, extreme weakness सा फील होना, ठकान बहुत तेज लगना, vomiting होना, low grade का fever बना रहना और दस्त रहना इस तरह के लक्षन आते हैं और इसके साथ में कुछ percent cases में 10 percent cases में serum sickness syndrome बोला जाता है जिसमें बुखार के साथ में skin में चकत्ते पढ़ना, rashes आना और arthralgia और arthritis मतलब माल स्पेशियों में दर्द रहना, joints में दर्द रहना और कुछ percent cases में liver को पालपेट करेंगे तो दर्द सा महसूस करना, liver, tenderness, पेट दर्द हो सकता है और कुछ percent cases में बुखार काफी तेज भी हो सकता हाई grade का fever हो, chills, राइगर के साथ मतलब कभी कभी भी लगे, ठंड भी लगे तो ऐसे लगे कि यार यह malaria की लच्छन हो सकते, तो जादर cases में low grade fever आता है शुरुआत में और कुछ percent cases में high grade fever भी हो सकता है, तो यह तो शुरुआत की phase होई, फिर आता है एक्टरिक phase, पीलिया वाली phase, तो पीलिया का मतलब क्या है कि हाथ पेर में पीला पड़ जाना, और जो आखे हैं वो पीली पड़ जाने हैं, तो पीलिया हो गया, दूसरा, बढ़ने के कारण urine में, urine dark color की हो जाती है, और stool का color हलका हो जाता है, हलका color का हो जाता है, इसके साथ में बढ़ेगा तो खुजली होना सही, इसके liver enlarge हो सकता है, लिवर के कुछ enzymes से वो बढ़े मिल सक प्रोथामिन टाइम है, AST है, ALT है, तो यह जादा तर इस basis पे आते हैं कि liver कितना damage हो रहा है, उसके enzyme कितना बाहर निकल रहे हैं, इसमें क्या है, जो बांकी के symptoms होते हैं, बुखार आना, जी मचला आना, उल्टी लगना, यह सारे लक्षण धीरे-धीरे सबसाइड हो जाते हैं, जब पीलिया होती है, तो बांकी के लक्षण सबसाइड हो जाते हैं, उसके बाद जो आखरी स्टेज होती है, जिसमें आपकी immune system T-cells ने वाइरस को मार दिया है, और यह सारे के सारे symptoms अपने आप फिर सबसाइड हो जाएंगे, immune response होने की बाद, तो यह पूरी जो cycle होत होता गया, acute hepatitis का लक्षण ही नहीं है, तो chronic hepatitis में लक्षण फी तब आएंगे जब cirrhosis हो जाएंगे, मतलब liver का जो पूरा cells हो जाएं, fibrous tissue से, cells अपने काम करने बन कर दें, तो 20-25-30 साल लग सकता है, अलग-अलग आदमी में कितक्या immune response है, उसके basis पे, तो वहाँ पे जो लक्षण आएंगे, वो liver के जो काम होते हैं, वो affected होंगे तब आएंगे, जो में लक्षण की बात करें, तो एक तो पीलिया होता है, पेट के अंदर पानी वर जाता है, लीवर का साइज सिकुड जाता है, metabolism कमजोर होने से हड़ियां कमजोर पढ़ जाती है, coagulation, blood clot करने के छमता होती है, वो liver की खतम हो जाता है, veins का prominent हो जाना, portal hypertension, तो पेट के उपर vein prominent हो जाती है, ऐसे ही अंदर राइसस खुल जाते है, तो उल्टी हो सकती है, खून की उल्टी हो जाती है, इस्प्लीन तिल्ली है, उसका साइज बढ़ा हो सकता है, infection की chances बढ़ जाते हैं, क्योंक समय में जब hepatitis B का infection पूरे liver को खतम कर देता है, खराब कर देता है, तब कि यह cirrhosis के लच्षण है, तो दोस्तों अगर इस तरह के लच्षण किसी को आते हैं hepatitis B के, तो तुरन जाके अपना doctor से मिले, जाचे करवाएं, अगर हो तो treatment उपलब्द है, vaccination उपलब्द है, जिससे कि infection को control किया जा सकता है, cure तो अभी possible नहीं है, कुछ person आप cases में cure भी हो जाता है, बस इतना जरूर हो पाएगा, कि आपके family member को infection आप से नहीं फैलेगा, और आपका liver damage नहीं होगा, तब सिरोसिस की stage में, cancer की stage में, नहीं पहुँचेगा, अगले वीडियो में इसके लिए क्य prevention है, क्या prevention है, क्या जांचे है, और क्या इलाज उपलग्द है, उन सारे विश्यों पर जान को, दोस्तों मिलते हैं, अगले वीडियो में, have a nice day, bye bye